सारे बाइएने मेरी रामरा मैं चक्तिप श्रमा स्टैप अपजेसर यूटूब चैनले पर आपका स्वागत करता हूँ अभी मैं हूँ फरिदाबाद सुखोई अकेडमी देखो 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 बच्चे कैसे चुटे हुए हैं यह है सुखोई अकेडमी की मैस और मैस में इसल घ्टों से गुथा जाए थोड़े से पेरेंट्स से सोच लेते यह इतने बच्चों का अथा हात्स से अका अच्छा नहीं है तो उनके लिए साफ सुथ्री तरीक्टे से अटा गुत आजाता है यह किचन है यहां पे रोटियां यह दिखाए उसको अभी है बोला कि यह बोल जूट बात भी निया क्योंकि मैं कई बार आचको हमेशा यहां पर जूर राता हूं अच्छा बच्चे कितनी बार खाणा लो यह सब के लिए ऐसा है कि दो रोटी से जाद है अनलिम्टेट अच्छा कोई बिमार हो जाए तो उसके लिए सब सुप्ध है साथ किच्रिया है पा रोटिया है और सब कुछ बढ़िया है यहां पर अगर हम देखें तो यह है यह है अलू की सब चीए है डाल है और मेरे भाई है कि खाना स्वाद है क्या बढ़िया बिल्कु देश्टी अच्छा बार बार ले रहे हो यह तो यह तो अधा बई किचन अब हम चलते हैं बाहर विड़े तो नहीं बंद करी ना हम विडे निवन निची बस लगाता अचैना चीए सारा मामला देखो साफसभाई की बात करें तो प्लेट सब दूली होई है साफ सुत्री है और इधर लाइन भी लगी हुए है हलो एफ्रिवट अ पता निमने जाने भी है गनी हारे मिरे को तो कोई जानते हैं गया क्या बाद है अब तो मैं चोड़ा हो जाओंगा अच्छा वाह अरे छोटू भी बैठाए प्लीज प्लीज सारी छोटू है पासे तो इदर हेलो छोटू कैसा है ठीक हो ठीक है यह खाना नहीं खारे आप खारे हो मैं भी खाक देख लूँ गया कभी बात में करें मैं जुठा नहीं खाऊंगा खालू मैं ओके एक यार एक बच्छे के साथ एक बाई तो खाई लूँ मैं बैटा रोटी तो तेरी धंडी हो गी है तुम बैठा ही ऐसा है कि हाई टी इतनी है तरी ओके कहां से है यूपी मुरादबाद यूपी मुरादबाद वाह थैंक्यू शोटू थैंक्यू तो यह बच्चे सबी हर्याना से बाहर हर्याना से बाहर कितने बच्चे हाथ गड़ा करो अरे हर्याना का गोना हाथ नहीं हर्याना का गोना हाथ गड़े करो एक दो तीन चार इचर परच बच्चे हर्याना के बाकि सारे बाहर से हैं अच्छा कहां से हो बिहार से कहां से गुजरात गुजरा और आमियमाक्ट्राश्ट्रा आप्राश्ट्र दिटैर्फार तरसा मिक्या काई सब्सक्राइब। पंजाब युप बले न्iesen o क्या बात है यह भी छोड़ा सा है बिहार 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 तुम्हारे पास अभी आ रहा हूं पहले इधर से इधर से कहा से बिहार बिहार से केरला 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 पंजाब पंजाब केरला वालों की भाचा समझ में आती है हमारी हिंदी समझ में आती है नो हिंदी नो हिंदी तो पढ़ाई कैसे कर नो इंग्लिश इंग्लिश तो नो है कि तो यह बात कैसे समझ ली चुरू तो गज्रात ऊत्रक्राइवाट बद्यप्रदेश एंपी बिहार भीहार से हो अब यह चोटे-चोटे भाही दरभी बैठें काहां से हो राजिस्तान अरियाना अरियाना हरियाना हरियाना कां से पानिपत पानिपत से पलवल पलवल से उत्राखंड उत्राखंड महाराश्रा महारास्रा मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश बिहार बिहार राजिस्थान राजिस्थान वाव अरे पुराई गुम गयार 360 पे तो इधर इंदर अग करना दो यह वे कि वाई इधन वांधियोंट नीrail हिरा जए कि वह से तक में ठाइजर स्ना हमाजल माचल इंध जहार खनारे आप कन्युसर ज्य ज्यादा ना यह Laos आपको समझ में आती है केरला वालो कोई नहीं मेरी हिंदी समझ में आती है माराश्रा माराश्रा गुज्रात गुज्रात बिहार मुंबली महराश्रा माशल परदेश कुमेर परकश्मीर को यह ले लाओ schol में Singe क हूं आपके बास नहीं नहीं आँ अीज औरभाश से तो यह बच्चे अलग अलग राज्यों से हैं और जितने राज्य मैंने सुने थे उसे सज्चाज ज्यादा ही है तो यह बच्चे इतने दूर से आए सिर्फ पढ़ने के लिए क्योंकि यहां पर पढ़ाई ही उस तरीके से होती है दूसरी बात 62 में से 14 बच्चों का सेलेक्शन यह एक बड़ा मिरेकल है और सबसे बड़ी सबसे स्ट्रोंग यह इनको एक ऑपर्चुनेटी है बच्चों के लिए माबाप को दिल थोड़ा सा मजबूत करना पड़ता है ताकि अपने बच्चे का भविश्य सुधार सकें साइद जैन में यह बोदर में कावत है पहले दुख पच्छा सुख पहले इतना थोड़ा सा बच्चों को करना पड़ता है ताकि यह आगे जीवन में सक्सेस हो पाएं और हमारे साथ एक सर्वी हैं उनसे बात कर लते हैं सर नमस्कार आप क्या पढ़ाते हैं सर पीटीए सर अगर कोई बच्चा क्योंकि नए बच्चे आए हैं इदर बहुत सारे बच्चे पेट दर्द का बहाना भी बनाते हैं और बहुत सारे बच्चों के पेट दर्द होता भी होगा है तो आप कैसे सोशता है इसको दर्द है की नहीं हो पता चल ठ blending ता सकी आप चल ज हिरम के लिए बच्च्चे अबरें के लिए जो गरम खाना अब घाने की भाभ देक रहें कितना गरम है अश्टार और वांके में इंडा अच्छा लगता है मुंता अ कितनी वर खाना बं।श्ट जो ईतिस में, तीन बार तो इतो तीन भार नायम है ताजका मिरता मंदाए यह इतकी अधार बचार तो भाई को और आपने माबाप तो कुछ मैसिस देना चाहे कोई बचा है साथ खड़े करो जैसे मान लोग कैसे मैं मेरे बाब आपको कहना चाहूंगा कि पापा इलव यू ममी आई लव यू और आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया और आप सबसे बैस्ट हो इस तरीके से कोई बोलना चाहेगा क्या अब वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड तो ममी पापा इलव यू वाव और कोण बोलना चाहेगा अच्छा आप सारे हाथ खड़ा कर लियो कोई नेया मेसिज होना चाहिए हर बार मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि मेरे ममी पापा ने मुझे यहाँ पर भेजा थोड़ा दुख भी सहन किया और मुझे भी शुरू-शुरू में थोड़ा दुख हुआ लेकिन पढ़ना था और कुछ बनने के लिए भेजा था कुछ करना था इसलिए ममी पापा ने जाँ जाँ प्रिटा मम्ी बावन गया है हम रहीज हैं आप कैसे हो मैं भी ठीक हूं आपक थीक हूं और ओर कौन बोलेगा अपने पर एक मैंसेज देना चाहे हैं यहां पर पड़ाई करने के लगा हूं तो सैनिक स्कूल में इंटल स्कूल पका निकाल के जाएं जाऊंगा क्य कहना चाहूंगा कि उन्होंने मुझे इतना दूर बेजा पढ़ाई के लिए वह सबसे बेस्ट मामे बाप क्या बाद है कि इतने छोटे बचे इतनी बड़ी-बड़ी बातें बहुत बड़ी बात मेरे पापा का एक सपना था कि मैं आरे मिस में चाहूं और रही हम से क्लियर करूँ इसलिए मेरे पापा ने मेरे को इदर बेजा है आई लव यू क्या आप पापा मैं आप टेंचन मत लिए इस वार मैं हमेशा की तरह सेलेक्शन लेके अच्छे मांक से आओंगा और आपका अपने ममी बापा को अच्छा सा मैसिज देना चाहें जी मैं यह कहना चाहता हूं कि इस बार मेरा आरे में सट्थाने क्लियर और अपने ममी बापा को एने मैसिज फोर मदर एंड फादर और कौन है जो मैसिज देना चाहेंगा ममी बापा को ओके देट्स जी ममी बापा आप लोग ने मेरा बहुत सपोर्ट किया मुझे यहां तक छोड़ा मैं आपको इस साल पक्का करके दिखाऊंगा आई लव यू ममी आई लव यू पापा वैरी गट और कौन बोलेगा उधर अरे हाथ तो निचे कर ले वेटा रोटी खाले फिर मैं आवगा तेरे पास हाँ जी ममी पापा आपने मुझे यहां पर इतनी मेहनत से भेजा मेहनत करने के लिए अब आप जब अब आपने मुझे भेजा है तो मैं क्लियर करके यह निकलूँगा आपका नाम रोशन कर दू है फिछले साल मैं वेटिंग पर रह गया ता इस साल नहीं रहूंगा यह मेरा प्रामी से मेर ममी पापा से थैंक यू एंड लव यू ममी पापा क्या बार और कौन आप बोलोगे बिटा बेरी गुट बोरी गुट बस ममी पापा आपने मुझे यहां पर पढ़ने के लिए दी और मैं आरमेस क्लियर करके पक्का आपके पास आओंगा और अच्छे माक्स से वो भी जी और कौन बचा बोलेगा बोलेंगो बिटा बलोगे अच्छा बलो बिटा ममी पापा मुझे आपने यहां तक इतने पैसे वेश्ट करके यहां पर भेजा है तो मैं यही चाहता को अपने ममी पापा से बोलना चाहूंगा कि इस बार मेरा अरमेस और संदी में दोनों में हो जाएगा और आप टेंशन मत लेना इस बड़ दोनों में सेलेक्शन कर वह कुए तो ये बच्चे है सुखोई अकैडमी के जहां पर माबाप बड़ी आशाओं से यहां पर बेचते हैं उसी आशाओं पर यह अकैडमी भी खरी उतरती है बहुत मेहनत इन बच्चों पर लगाती है करती है यहां का स्टाफ भी यही पर घाना काता है और सब कुछ ऐसा ही चल ला है यो पड़न यहां पर लगाई हुए हैं माबाप अपमे टुकड़े को यहां पर चोड़ के गए हैं और छोटे चोटे बच्चे करें मम्मी पापा टेंशन ना लो आपने जो अमपर खर्चा किया है हम आपके एक्सपेक्टेशन पर खरा उतरेंगे यह मैसीज एक छोटे-छोटे बच्चों का अपने मम्मी पापा और जो मम्मी पापा इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने बच्चों पर विश्वास रखें यह बहुत अच्छा यहां पर काम कर रहे हैं आप सबसे बैस्ट मम्मी पापा हो जो अपने बच्चों के भविश्य के लिए इस तरीके सर सोच रहे हैं और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कूँगा सभी बच्चे मजे कर रहे हैं ना इदर कोई चिंता विंता तो नहीं है ना कोई गीत सुना सकता है कोई देश वक्ती गाना कोई भी एक कोई भी एक चलो एक गाना तो जुरूर सुनूंगा यार मैंसे जी तलवारों पे सरवार दिये अंगारों में जिस मूझ जलाया है तब जाके कहीं हमने सर पे यह के सरी रंग सजाया है है मेरी जमीन अफसोस नहीं जो तेरे लिए सो दर्द सए महफूज रहे तेरी आनस ताचाए जान मेरी यह रहे न रहे हाँ मेरी जमीन है मूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे फीकाना पड़े कभी रंग तेरा जिस मूझ इनकल के खून कहे तरी मिटी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की अरजू तेरी नदियों में बेंजावा तेरे खेतों में लें रावा इतनी सी है दिल की अरजू सरसो से भरी कलियान मेरी जाँ जूम के बंगडा पाना सका आबाद रहे वो आओ मेरा जाँ लोट के वापस जाना सका ओ वतना में मेरे वतना में तेरा मेरा प्यार निराला था कुरबान हुआ तेरी असमत पे मैं कितना नसीबा वाला था तेरी मिटी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की अरजू तेरी नदियों में बेंजावा तेरी फसलों में लेहरावा इतनी सी है दिल की अरजू जिनों ने अपने दिल पर पत्थर रखके इन बच्चों को यहां पर बेजा है और देश का असली भविश्य तो यही है तो सरफ यह वीडियो इतनी है आपको इस बारे में क्या करा कमेंट बॉक्स पर नहीं राये दे तब तक के लिए भारत मादा की जय है तैंक यू